राम शरण तेरी आयो गुडूम तजी राम शरण तेरी आयो जिनके चरणों से पापों का नाश करने वाली पवित्र गंगा का उद्गम होता है आज आज मैं उनी चरणों के दर्शन करूंगा अपने नेत्रों के जल से अर्ध चड़ाऊंगा परंतु परंतु क्या तेरी प्रभू मुझे सुविकार करेंगे अपनी शरण में लेंगे बस यही एक चिंता बार बार सताए जाती है राम जैसरी लाम यहाँ इजर मेटोस हम कपहीभीशन आवत महाराज महाराज एक स्वांग देखने में आया है स्वांग कैसा स्वांग वो है ना बैरी का भाई जी भीषण वो भक्ति का स्वांग रचकर इधर ही चला आ रहा है प्रहूं क्या कहा भक्ति का स्वांग रचकर का है आ रहा है हे रगुनाजी अभी अभी पता चला है कि बेरी का भाई विशन हमारी सेनगा भेर लेने के लिए इधर ही चला आ रहा है हे मित्र तुम्हारी क्या राय है प्रभू मेरे विचार से तो उसको बाल के रखना चाहिए परंत मेरा विचार भी जो धर्म के योदा है रण मेकर तव चुकाते हैं बैरी से कहकर बखिकर यंपुर उपाचते हैं आ रहा भेद लेने के यदि हग फिकर नहीं कुछ यहां भेद की नीती नहीं कुछ यहां प्रभू का जिकर नहीं धोके से लड़ने आया हो इसके संघार को काफी है फिर क्यूं छेड़े वानर इसको संभाव हो मिलने आया हो लगता है के साथ संबे संदी का लाया हो अत्वार्वन का क्या पास हमारे लाया हो या रावन से कुछ बिगर नाथी होकर आया हो हे सखा तुमने अच्छी नीती विचारी है परन्तु मेरा प्रण शरण में आय हुए हर मनुष्य के भैको हरना है मैं उसे अपना कर रखूंगा लक्ष्मन जैसा समझूंगा हनुमान जी प्रभू आप जाईए पुरूने आदर पूर्वक ले आईए जैसे आपकी आग्या भगवाई है विभीशन जी अप आप यहां रामदर में कैसे हनुमान जी मेरे भाई रावन ने मुझे लात मार कर लंका से देश रिकाला दे दिया है और अब मैं प्रभू की शरण में आया हूँ परंतु एक ही दूविदा मुझे सताय जाती है कि प्रभू मुझे अपनी शरण मिलेंगे मुझे अधम पे किर्पा करेंगे विभीशन जी प्रभू तो बड़े दियालू है वो सबको नित प्राते है जो जन उनकी शरणागत हो हिर्दे से उसे लगाते है संभव है संभव है वो दिन शिक रहे जब भागे स्तरा चंका हो सरपर हो राम विभीशन के चर्णों में सारी नंका हो आईए विभीशन जी रामा दल में आपका स्वागत है आईए आईए विभीशन जी आईए लंकेश हाईए लंकेश सरपर्थम अपने परिवार की कुशल कहिए सर्परिवार कुशल कुठा हर बास तुमार एए नाथ निश्चर कुल में पैदा होकर अब तलक बहुत भरमाया हूं एए नाथ मेरी बहादरो मैं शरण आप की आया हूं भीवीशन जी मैं जानता हूं आपको अनीती नहीं स्वाती आप उन दुष्टों के संग कैसे निवास करते है हनुवान जी प्रभू आप जाईए और समुद्र जल ले आईए मैं इनका रास्त लग करके इन्हें लंकेश बनाऊंगा जैसे आपकी आज्या भद्वन जैश्रिरा लंकेश ये नाथ ये आप क्या कह रहे हैं आप इन्हें लंकेश बनाएंगे कल अगर रावन घबरा कर सीता जी को लेकर आपकी शरण में आ गया तो प्रभू आपका ये वचन असत्य हो जाएगा सुगरीव जी रगुकुल रीत सदा चली आई प्राण जाए पर वचन ना जाए यदि रावन जानकी को लेकर हमारी शरण में आ भी गया तो मैं भरत के साथ जाकर वनों में वास करूँआ और आयुध्या का सारा राज्य मैं रावन को दे दूँआ आई ये भी बीशन जी भागवन बोलिये भाराद भी शाजकी बोलिये भाराद भी शाजकी बोलिये भारे राम चंद्रकी देश्च दिना बोलिये भाराद